हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं जो overloading है relational operator की। तो हम ग्रेटर देन ऑपरेटर की overloading आपको पढ़ाएंगे, तो उसके बाद यार आप कोई सा भी ऑपरेटर की overloading, relational operator जो भी है कर लोगे। ओके, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। और relational operator की overloading को समझाने के लिए जो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होता है वो टाइम का होता है। तो हम एक टाइम क्लास बना रहे हैं यहाँ पर, एंड ऑफकोर्स अगर ये टाइम है तो इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, तीन मेंबर वेरिएबल लेने पड़ेंगे, है ना, hour, minute and second. Okay, और ऑफकोर्स मैं यहाँ पर कुछ पब्लिक फंक्शन बना लेता हूँ। लेट्स से मैं फंक्शन का नाम रखूँगा वायर्ड सेट टाइम नाम से। ओके, और int H R one, min one and second one. Okay, और इसको भी मैं यहाँ पर बना ले रहा हूँ इंटीजर टाइप का, राइट। और मैं क्या करूँगा, मैं एच आर में एच, एच आर वन को रखूँगा, मिन में मिन वन को रख दूंगा और सेकंड में सेकंड वन को रख दूंगा, इस तरह से। तो जो भी वैल्यू क्या होगी, यहाँ पर आर है एच आर वन और यहाँ पर एच आर है। ओके, तो इस तरह से क्या होगा कि जो है हमारा फंक्शन, इसको मैं कॉल करके इसमें वैल्यू रख सकता हूँ। तो ये हमने मेंबर फंक्शन बनाया है, है ना। इसी तरह से लेट से मैं यहाँ पर एक फंक्शन बना लेता हूँ शो टाइम नाम से। ये क्या करेगा, जब भी हम इसको कॉल करेंगे ये time hour minute second print कर देगा। तो सबसे पहले आवर को प्रिंट करो, उसके बाद लेट से कॉलन लगा दो, उसके बाद मिनट को प्रिंट कर दो, उसके बाद कॉलन लगा के सेकेंड को प्रिंट कर दो, और उसके बाद हम यहाँ पर लाइन चेंज कर दे रहे हैं, है ना। अब जब भी हम अपने टाइम क्लास का ऑब्जेक्ट बनाएंगे, लेट से time T one comma T two, है ना, इस तरह से। तो मैं क्या कर लेता हूँ, टी वन डॉट करके सेट टाइम कर लेता हूँ। तो मुझे क्या पास करना है, लेट से मुझे आवर पास करना है। तो लेट से मैंने पास कर दिया four hours forty minute forty second. Okay, इस तरह से टी टू डॉट आप कुछ भी यार वैल्यू आप ले सकते हो अपने अकॉर्डिंग। हमने लिखा T two dot T one है और यहाँ पर मुझे बनाना पड़ेगा क्या, टी टू, है ना। तो T two dot set time function को मैं कॉल कर लूँगा और इस बार लेट से five comma fifty comma fifty, हम इस तरह से दो टाइम हमने पास कर दिया, है ना। अब मान लीजिए मुझे चेक करना है कि टी वन और टी टू में कौन सा बड़ा टाइम है, तो मैं क्या लिखूँगा, if T one is greater than T two, तो क्या प्रिंट कर दो, T one dot show time, यानी कि टी वन का टाइम प्रिंट कर दो सिंपली, है ना। मैं यहाँ पर बिगर स्मॉलर प्रिंट नहीं करूँगा, जो भी टाइम बड़ा होगा वो टाइम प्रिंट कर दो। अदरवाइज मुझे क्या करना चाहिए, टू टी टू के टाइम को प्रिंट कर दो, है ना। तो अभी जब हमने लिखा T one greater than T two तो ये काम नहीं करेगा, है ना। आई होप कि आपने operator overloading के सारे पार्ट जरूर देखे होंगे, और अगर सारे पार्ट्स नहीं देखे हैं तो पहले दो पार्ट जरूर देख लीजिए, जिसमें हमने बना, बताया था कि हमें operator overloading की ज़रूरत ही क्यों पड़ती है। ये लाइन हमने अभी बोला कि ये लाइन एग्जीक्यूट नहीं होगी, एरर आ रही है, एरर आ भी रही है, तो ये लाइन क्यों एग्जीक्यूट नहीं हो रही है उस पर हमने बात किया था। ओके, तो operator overloading के पहले दो वीडियोज आपको मस्ट वॉच करने हैं, आपको ज़रूर वॉच करना है उनको, तभी आपको operator overloading समझ में आएगी कि हम करते ही क्यों हैं, है ना। तो जैसे हमने लिखा यहाँ पर T one greater than T two, तो ये काम नहीं करेगा। जब हम लिखते हैं जैसे लेट से हमारे पास कोई वेरिएबल है int x int x equal to ten and y equal to let say five, और हम कहीं भी लिखते हैं इफ़ इस तरह से एक्स ग्रेटर देन वाई, तो ये चल जाता है, क्योंकि जो यहाँ पर ग्रेटर देन ऑपरेटर है उसके जो ऑपरेंड हैं वो ऑपरेंड किस टाइप के हैं, प्रिमिटिव टाइप के हैं। लेकिन यहाँ पर जो हमारे ऑपरेंड है T one and T two, वो एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है, जो कि यहाँ पर हमने टाइम बनाया है, मतलब क्लास टाइप के हैं, इसलिए वो काम नहीं करेगा। और इसीलिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ग्रेटर देन ऑपरेटर की overloading. तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक फंक्शन बनाएंगे, है ना। फंक्शन हम बनाएंगे कहाँ पर, हम लोग बनाएंगे मेंबर फंक्शन। तो यहाँ पर हम लोग बनाने वाले हैं मेंबर फंक्शन। तो जो कॉलर ऑब्जेक्ट होता है उसी कॉलर ऑब्जेक्ट जिस क्लास का होता है ना, उसी क्लास के अंदर हम लोग क्या करते हैं, मेंबर फंक्शन बनाते हैं। तो आप इस लाइन को एक्सप्लेन करो, कैसे बोलोगे, क्योंकि हम जो ग्रेटर देन ऑपरेटर बनाने वाले हैं उसको डिफाइन करने वाले हैं वो क्लास के अंदर बनाएंगे, और अगर क्लास के अंदर बनाएंगे तो क्या करेंगे, उसको कॉल करने के लिए मुझे ऑब्जेक्ट चाहिए, है ना। उसको कॉल करने के लिए मुझे क्या चाहिए, ऑब्जेक्ट चाहिए। देखिए आप कोई नॉर्मल फंक्शन भी बना सकते हो, है ना, अभी तक जो भी हमने किया है, लेकिन हम यहाँ पर डायरेक्ट अब उसकी कोडिंग सीखने वाले हैं। नहीं तो मैं एक काम कर देता हूँ, मैं यहाँ पर एक फंक्शन बनाता हूँ, let's say great get greater time नाम से। ओके, हमने फंक्शन का नाम अभी कुछ नहीं रखा है, है ना, और ऐसे हमने किया है। तो हमने क्या किया कि इससे कुछ रिटर्न होगा, चलिए मैं बता दे रहा हूँ। तो आप क्या कर सकते हैं, इस greater get greater time function को कॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप ऐसे भी कर सकते हैं कि टी वन क्या करे, गेट ग्रेटर टाइम फंक्शन को कॉल करके उसमें हम टी टू इस तरह से पास भी कर सकते हैं। और टी टू को अगर हम पास कर रहे हैं तो यहाँ पर हम लोगों को टाइम टी टू इस तरह से रिसीव करना पड़ेगा, हम है ना, रिसीव करना पड़ेगा।
फिर हम लोग क्या कर सकते हैं, क्योंकि टी वन ने इस फंक्शन को कॉल किया तो अगर मैं इसके अंदर एच आर लिखूंगा, अगर मैं इसके अंदर एच आर लिखूंगा तो वो टी वन का माना जाएगा, क्योंकि टी वन ने इस फंक्शन को कॉल किया है। जब इसके अंदर मैं मिनट लिखूंगा तो वो टी वन का माना जाएगा, जब इसके अंदर मैं सेकंड लिखूंगा तो वो टी वन का माना जाएगा, क्योंकि टी वन ने कॉल किया है उस फंक्शन को, है ना। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर चेक करूंगा कौन सा ग्रेटर है, ग्रेटर है। तो अगर एच आर ग्रेटर है, किससे ग्रेटर है, T two dot H R से, है ना। तो अगर आवर बड़ा हो गया तो वो टाइम भी बड़ा होगा, तो यहाँ से मैं रिटर्न कर दे रहा हूँ वन, ओके, इस तरह से। उसके बाद मैं लगाऊंगा इल्स if, अगर आवर बड़ा नहीं है, है ना, अगर देखिए अगर यहाँ पर जो एच आर है वो बड़ा हो गया तो यहाँ से वन रिटर्न होगा, है ना। और अगर मान लीजिए ये वाला एच आर बड़ा है तो क्या रिटर्न होना चाहिए, जीरो रिटर्न होना चाहिए, है ना। आ, तो देखिए जो ग्रेटर, दो टाइम को ग्रेटर किस तरह से फाइंड करेंगे उसका लॉजिक आप लिख लो यार, है ना, उसका लॉजिक आप बना लो। तो अगर यहाँ पर एच आर बड़ा नहीं हुआ तो हम चेक कर लेते हैं कि ये तो कहीं बड़ा नहीं है, है ना। देखिए मैं यहाँ पर सिंपल सा सोल्यूशन लिखना चाहता हूँ, ज़्यादा उसमें मैं बहस नहीं करूँगा कि कौन सा अच्छा होगा, है ना। हमने टी टू को चेक कर लिया, अगर टी टू का एच आर बड़ा है तो मैं यहाँ से जीरो रिटर्न कर दूंगा, ओके। तो अगर टी वन बड़ा है तो जीरो रिटर्न होगा, अदरवाइज वन रिटर्न होगा, अदरवाइज क्या रिटर्न होगा, जीरो रिटर्न होगा, ओके। उसके बाद मैं क्या करूंगा, इल्स if लगा दूंगा। अगर दोनों बराबर हैं तो हम मिनट को चेक करेंगे, अगर minute is greater than T two का जो मिनट है तो टी वन बड़ा होगा, तो अगर टी वन बड़ा है तो हम लोग वन रिटर्न कर रहे हैं, है ना। इसी तरह से हम लोग इल्स if लगा लेंगे और देख लेंगे कि अगर टी टू का जो मिनट है, अगर टी टू का मिनट मिनट से बड़ा है तो यहाँ पर मुझे क्या रिटर्न करना है, जीरो रिटर्न करना है, है ना। इसी तरह से अगर दोनों मिनट भी बराबर हो गए तो हम लोग सेकंड्स को चेक करेंगे, है ना। तो लिखेंगे if else second is greater than T two का सेकंड उससे अगर बड़ा है तो टाइम वन बड़ा हो जाएगा, तो मैं यहाँ से वन रिटर्न कर दूंगा, टी वन बड़ा होगा तो। अदरवाइज इल्स में क्या मुझे चेक करने की ज़रूरत है, हाँ फिर से मैं लगाऊंगा इल्स if, else if लगा देता हूँ। और उसके बाद अगर टी टू का जो सेकंड है अगर वो बड़ा है सेकंड से तो, आ, तो क्या करो, यहाँ से जीरो रिटर्न कर दो, है ना। अदरवाइज अगर इनमें से कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई तो दोनों बराबर हैं, है ना, दोनों क्या होंगे, बराबर टाइम होंगे। तो लेट से अगर उनमें से कोई भी रिटर्न नहीं चला तो मैं लेट से यहाँ से टू रिटर्न कर दे रहा हूँ, ओके। और मैं यहाँ पर चेक कर लूँगा, अगर ये देखिए अब हमने क्या किया, हमने इस फंक्शन को कॉल कर लिया तो वहाँ से वन रिटर्न होगा या तो जीरो। तो अगर यहाँ पर वन रिटर्न होके आ रहा है मतलब टी वन बड़ा है, और अगर वन रिटर्न हुआ तो इफ की कंडीशन ट्रू मानी जाएगी तो टी वन का टाइम प्रिंट हो जाएगा। और मैं क्या कर लेता हूँ, यहाँ पर लगा देता हूँ इल्स इफ, और यहाँ पर चेक कर लेता हूँ T two greater than T one, ऐसे कर लेता हूँ मैं, है ना। लेकिन ये ग्रेटर देन वाला तो चलेगा नहीं, तो मैं इस यहाँ पर क्या कर लेता हूँ, मैं ऐसे कर लेता हूँ। देखिए मैं एक इंटीजर वेरिएबल बना लेता हूँ लेट से फ्लैग नाम से, और उसमें मैं ऐसे कर देता हूँ यहाँ पर ऐसे, तो ये फंक्शन जो भी रिटर्न करेगा वो फ्लैग में आ जाएगा, है ना। तो अगर फ्लैग की वैल्यू वन है तो टी वन बड़ा है, अगर फ्लैग की वैल्यू जीरो है तो टी टू बड़ा है, इल्स दोनों तो बराबर ही होंगे, है ना, इल्स दोनों बराबर होंगे। और अगर दोनों बराबर है तो लेट से मैं दोनों को प्रिंट कर दे रहा हूँ, T one dot show time and T two dot show time. आपको समझ में आया मैं क्या कर रहा हूँ? तो अभी तो अभी हमने ना overloading नहीं किया है, ओके, अभी हमने overloading नहीं किया है। यहाँ पर सेट टाइम नहीं कॉल करना है, प्रिंट कर रहे हैं तो शो टाइम को कॉल करना है, ओके, इस तरह से। तो हमने क्या किया कि टी वन ने इस फंक्शन को कॉल कर लिया जिसमें टी टू को पास कर दिया और हमने कुछ वहाँ पर कोडिंग कर दिया, तो वहाँ से या तो वन रिटर्न होगा या तो जीरो या तो टू। अगर वन रिटर्न हो रहा है तो टी वन बड़ा है, टी वन का टाइम प्रिंट कर दो। अगर अगर जीरो रिटर्न हो रहा है तो टी टू बड़ा है, उसका टाइम रिटर्न कर दो। अगर टू रिटर्न होगा तो हम उसको चेक नहीं कर रहे हैं, सिंपली यहाँ से हम दोनों के टाइम को प्रिंट कर दे रहे हैं। तो अगर मैं अभी इस लाइन को, अगर इस प्रोग्राम को रन करूँ अगर मैं, तो कौन सा बड़ा होगा? तो देखिए यहाँ पर जो बड़ा वाला है जो क्या है, टी टू है, तो टी टू का वैल्यू यहाँ पर प्रिंट हो रहा है, है ना। और अगर मान लो मैं टी वन को बड़ा कर दूँ, यहाँ पर एट मैं कर देता हूँ, और अगर मैं यहाँ पर एट कर दूँ तो टी वन का टाइम प्रिंट हो जाएगा। तो आप देखना यहाँ पर देखिए टी वन का टाइम प्रिंट हो गया है, है ना। और अगर मैं बराबर कर दूँ फाइव फाइव एंड फाइव, तो क्या होगा, दोनों का टाइम प्रिंट हो जाएगा, है ना। तो अभी हमने overloading नहीं किया। अभी मुझे क्या करना पड़ेगा, सिंपली फंक्शन का नाम चेंज कर देना है बस। ये देखो दोनों का टाइम प्रिंट हो रहा है। अब अगर आपसे मैं बोलूं कि जो ये फंक्शन का नाम है, क्या मैं इस फंक्शन का नाम ग्रेटर देन रख सकता हूं, तो मैं फंक्शन का नाम ग्रेटर देन रख सकता हूं बड़े आराम से, लेकिन उसके पहले ऑपरेटर कीवर्ड लगाना पड़ता है, है ना। तो हमने लगा दिया ऑपरेटर ग्रेटर देन, ये फंक्शन का हमारे नाम हो गया। और अगर हमारे फंक्शन का नाम ये है तो हम फंक्शन का नाम ये लिखेंगे। यहाँ पर हमने फंक्शन का नाम ऐसे लिख दिया, है ना। अब जब भी क्या होगा कि ये भी हमारा काम करेगा। आप देख लो, चाहे मैं रन कर देता हूँ, अभी हमारा दोनों टाइम प्रिंट होना चाहिए क्योंकि दोनों बराबर हैं, है ना। तो यहाँ पर देखो हमारे दोनों टाइम प्रिंट हो गए हैं। तो अब हमारे पास क्या है कि जब भी हम इस तरह से फंक्शन का नाम रख लेते हैं तो क्या होता है, ना तो हमें डाटा ऑपरेटर लगाने की ज़रूरत पड़ती है, ना ही ऑपरेटर कीवर्ड लिखना पड़ता है, है ना। यानी कि मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो लाइन है, ये जो लाइन है, आप इसको ऐसा मत लिखो। जब आप फंक्शन का नाम ऑपरेटर रख देते हो तो आपको ऑपरेटर कीवर्ड नहीं लिखना पड़ता, ना ही डॉट ऑपरेटर लगाना पड़ता है। तो आप इसको हटा दो, आप ऐसे लिख सकते हो। और अगर एक ही आर्गूमेंट है तो आप क्या करो, टी टू, इसको पैरेंथेसिस भी हटा दो। इस तरह से आप लिख सकते हो, इस तरह से आप लिख सकते हो। बिल्कुल ऐसा, ऐसा करने से हमारा पूरा काम परफेक्टली चलेगा, है ना, बिल्कुल चलना चाहिए। और आप देखो कि दोनों टाइम प्रिंट हो गया है। मान लीजिए मैं पहले वाले, पहला वाला जो टाइम है, अगर मान लीजिए मैं उसकी वैल्यू सिक्स कर देता हूँ तो पहला वाला टाइम जो होगा वो ग्रेटर हो जाएगा। तो हमें पहला वाला टाइम जो है वो प्रिंट होना चाहिए, है ना। ये देखिए प्रिंट हो गया हमारा पहला, पहला वाला टाइम। तो हम लोग ये जो रिटर्न हो रहा है यहाँ पर आ रहा है फ्लैग में, अगर हम लोग चाहें तो फ्लैग में ना रख के हम डायरेक्ट उसको यहीं पर कॉल कर सकते हैं। इस तरह से मैं फ्लैग को हटा दे रहा हूँ, है ना। और अगर जब हमने फ्लैग को हटा दिया तो मुझे आ, क्या करना है, मुझे सिर्फ ये पता करना है कौन सा टाइम बड़ा है। इक्वल वाला मैं प्रिंट नहीं करना चाहता तो मैं यहाँ पर T two dot show time को कॉल कर लूँगा। ओके, अगर टाइम इक्वल है तो कुछ भी प्रिंट मत करो, है ना, ऐसा होगा। तो क्या होगा, यहाँ पर या तो वन रिटर्न होगा या तो जीरो या तो टू। अगर वन रिटर्न होगा तो टी वन का टाइम प्रिंट होगा, जीरो रिटर्न होगा तो टी टू का टाइम प्रिंट हो जाएगा, है ना। तो इस तरह से हम लोग क्या कर लिया, हमने ग्रेटर देन ऑपरेटर की overloading कर ली। और ये देखिए हमारा वही टाइम प्रिंट हो रहा है, है ना। अगर मैं इस वाले टाइम को बड़ा कर दूं और फिर से अगर मैं प्रोग्राम को रन कर दूं तो आप देखना हमारा ये बड़ा वाला जो टाइम है वो प्रिंट हो जाएगा। ये देखो, राइट। तो आपको operator overloading समझ में आई, मतलब कि अभी हमने देखा था कि ये चीज़ लिखना इतना पूरा लिखने के बराबर है, है ना, ये चीज़ लिखना ये लिखने के बराबर है। लेकिन जब हम operator overloading करते हैं तो ऐसा नहीं लिखते, हम लोग ऐसा प्रीफर करते हैं। तो जब भी हम operator overloading करते हैं तो हमें ना डाटा ऑपरेटर लगाना पड़ता है, ना ही ऑपरेटर कीवर्ड यूज करना पड़ता है। कॉल करते समय डायरेक्ट आप इसको लगा के कॉल कर सकते हो, डायरेक्ट आप ऑपरेटर का नाम लिख के कॉल कर रहे हो, है ना। पूरा पूरा फंक्शन का का-, नहीं यूज कर रहे हो, और डाट भी ऑपरेटर आपको नहीं लगाना है। कितना स्पेशल है। और ऐसा मैं बहुत पहले से आपको बताते आ रहा हूँ, अगर आपने पूरी सीरीज़ देखी है तो, है ना।
तो आई होप आपको ये operator overloading का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, है ना। तो जब भी आपको ऐसा मिले लिखा तो आप ना इस लाइन को एक्सप्लेन करो। कैसे करोगे आप, क्या करोगे कि पहले आप इसकी डेफिनेशन देखोगे। इसकी डेफिनेशन एक मेंबर फंक्शन के रूप में की गई है, तो मेंबर फंक्शन है तो उसको कॉल करने के लिए ऑब्जेक्ट चाहिए। और जब भी लेफ्ट वाला ऑपरेंड होता है, अगर एक ही ऑपरेंड है, अगर आपने यूनरी ऑपरेटर की overloading की है तो उसमें एक ही ऑपरेंड होगा तो वही कॉलर ऑब्जेक्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आपने बाइनरी ऑपरेटर की overloading की है, जैसे यहाँ पर relational operator है वो एक बाइनरी ऑपरेटर है, तो क्योंकि इस ऑपरेटर को जो फंक्शन है उसको कॉल करने के लिए मुझे ऑब्जेक्ट चाहिए, डॉट ऑपरेटर लगा के कॉल करते हैं ना, ऑब्जेक्ट चाहिए, तो जो लेफ्ट वाला होता है वही उसका कॉलर ऑब्जेक्ट होता है। तो टी वन ने इस ऑपरेटर को कॉल किया, उसमें T two as an argument pass हो गया, है ना। अगर आप ये वाली लाइन यूज करते हो तो यहाँ पर आपको बिल्कुल बहुत अच्छे समझ में आता है, लेकिन जब हम operator overloading करते हैं तो ये लिखना प्रीफर नहीं करते, ऐसे लिखते हैं, है ना। हमने आपको सब कुछ बता दिया, आई होप कि आपको ये सब कुछ समझ में आया होगा। Thank you so much, bye bye.